जो भी आपके संबंध हैं, जिनसे भी आपके संबंध हैं, जिनसे आप संबंधित हैं, कटुता तो उन्हीं के प्रति आती है जिनसे आप किसी न किसी रूप में प्रेम से जुड़े होंगे। जिनसे आप प्रेम से जुड़े ही नहीं हैं, उन संबंधों में कटुता आने का कोई प्रश्न ही नहीं है। जिनसे आप प्रेम से जुड़े रहे हैं, किसी भी प्रकार का संबंध, जरा गौर से देखिए, कुछ न कुछ जरूर अच्छाई होगी जिसने तुम्हें उसकी तरफ आकर्षित किया होगा, और तुम्हारे भीतर भी कुछ न कुछ अच्छाई रही होगी जिसने उसे तुम्हारी तरफ आकर्षित किया होगा। अगर गौर से देखो तो इतने अच्छे अच्छे गुण अपने संबंधी के व्यक्तित्व में आपको मिलेंगे जिनको कभी आप याद ही नहीं करते, जिनको आप इग्नोर कर देते, जिनकी उपेक्षा कर देते, जिनको भुला देते। मैं तो कहता हूं कि जिनका सब कुछ अच्छा चल रहा है, ऐसे संबंधों में भी अपने संबंधी के कम से कम तीन अच्छे गुण आपको याद कर लेना चाहिए जिनसे भी आप संबंध, और उन गुणों को हमेशा अपने संबंधी को, जीवन साथी को याद दिलाना चाहिए। तुम अच्छी अच्छी चीज़ों को याद दिलाओ, अच्छी अच्छी चीज़ों की चर्चा करो जो तुम्हारे लिए करता है। एक दिन आएगा कि तुम्हारी शिकायतें स्वतः समाप्त हो जाएंगी, तुम आजाद शत्रु हो जाओगे। मैं तो कहता हूं संबंधियों को छोड़ो, जीवन साथी को छोड़ो, उनके प्रति तो करना ही करना है। अगर कोई अजनबी व्यक्ति भी तुमसे घंटे दो घंटे को मिल जाए तो उस घंटे दो घंटे के भीतर अगर उसके अंदर कोई अच्छा गुण, उसकी कोई अच्छी आदत, उसका कोई अच्छा शब्द जिसने आपको आकर्षित किया हो, उसको लेकर आप उसकी प्रशंसा कर दो, उसकी सराहना कर दो। अगर ये आदत आपके भीतर पड़ गई, ये आपके स्वभाव का अंग बन गया, दूसरों के अच्छे गुणों की सराहना करने का, अपने प्राणों का अनुभव आपसे कहना चाहता हूँ, सारी दुनिया आपकी सराहना करने लगी। वो दिन दूर नहीं, वो दिन आपकी ज़िंदगी में आएगा, सारी दुनिया आपकी सराहना करने लगेगी।